दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए JMD News चैनल को और दबाएए इस बेल आइकॉन को ताकि आप देख पाए लेटिस्ट नीज वीडियो सबसे पहले स्कूल जाना हर किसी के बच्पन का हिस्सा होता है हमारे बच्पन की जादातर यादे हमें अपने स्कूल के दिनों में ही मिलती है नई किताबे, नई ड्रेस जिन में बच्पन में कुछ अलग सा ही मज़ा आता था वैसे देखा जाए तो हमारे देश में बहुत सारे स्कूल है जिन में से कई बहुत फेमस है इसके अलावा भी हमारे देश में स्कूल लगातार बढ़ते ही जा रहे है बहुत से स्कूल तो सिर्फ बिजनेस करने के लिए स्कूल खूलते है लेकिन कई स्कूलों में बहतर शिक्षा भी दी जाती है ये तो हुई आपकी हमारी बाते लेकिन सेलिब्रिटीज के बच्चे आखिर की स्कूल में जाते है ये प्रश्ण भी आपके मन में कई बार आया होगा चलिए हम इसकी जानकारी आपको देते है दरसल हाल में एक स्कूल का एन्वल फंक्शन हुआ और कई बड़ी हस्तियों को वहां देखा गया वैसे इसकूल के उनका नाम भी इन बड़ी देश की बड़ी-बड़ी हस्तियों में आता है दरसल इसकूल का नाम है धिरु भाई अंबानी इंटरनेशनल स्कूल नाम से तो आप समझ ही गए होंगे कि इस इसकूल को चलाने वाला अमभानी परिवार का ही कोई सदस्य होगा इसकी जानकारी भी आपको दे देते है इस स्कूल को खुद मुकेशंबानी की पतनी नीता अमभानी चलती है जाहिर सी बात है जब इतने बड़े बड़े लोगों के बच्चे स्कूल में पढ़ते है तो स्कूल में हर बो सुविधा मौजूद होगी जो बच्चे के लिए जरूरी है साथ ही सुरक्षा के भी सभी इंतजाम है यह होने वाली हर एक्टिवी टी में नीता अमबानी निजी रूप से ध्यान देती रहती है एनूल फंक्षन के दौरान वह जो सितारे मौजूद दिखे उसमें शामिल थे रितिक रोशन, एश्वरिया और अभिशेक, शाहरुक खान, करिश्मा कपूर आदी इस स्कूल में तीन बोर्ड के तहट पढ़ाई होती है जिनमें इससे IGCSE और IBDP शामिल है अब इतना बड़ा स्कूल है तो फीस भी बड़ी होना लाजमी है इस स्कूल की सालाना फीस एक लाख सतर हजार से लेकर चार लाख रतालीस हजार है वैसे मुंबई मिरमे छपी एक रिपोर्ट के अनुसार पैरंट के हवाले से लिखा गया था कि इस स्कूल में बच्चे का एडमिशन करवाने के लिए उन्हें अलग से 24 लाख रूपे भी जमा करवाने पड़े थे